अस्सलाम वालेकुम, welcome to art utters. तो आज मैं इस वीडियो में जाने वाली हूँ, यहाँ पे Ranchi में एक art world खुला है जो कि बहुत ही प्यारी दुकान है। वहाँ पे सारा कुछ art and craft से related सारे जितने भी मटेरियल्स होते हैं वहाँ पे अवेलेबल रहते हैं। तो मैंने देखा था कहीं पे, तो चलिए आज वहाँ पे चलते हैं और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या है। तो video में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि मैं वहाँ जाने के बाद जो भी मैं shopping करूँगी वो भी आप लोगों को दिखाऊँगी और उसकी price भी बताऊँगी कि क्या है, कितने के हैं और कैसे हैं, अच्छे प्रोडक्ट है या नहीं है। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दीजिए।
तो फाइनली बहुत मेहनत के बाद मैं यहाँ पे art world पहुँच गई। मुझे रास्ता नहीं समझ में आ रहा था। ये अपर bazaar में है, आप जब भी आइए तो अपर bazaar में ही है। और इस तरह से मैं यहाँ पे आ गई थी और ये बहुत प्यारी है, मतलब देखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही थी। और इस तरह से इनके पास सभी कुछ सारा मटेरियल अवेलेबल था। ये देखिए इस साइड पे सारे एक्रिलिक पेंट, पर्ल कलर, सारा कुछ जो छोटी छोटी बॉटल्स आती हैं वो सारे अवेलेबल थे। थ्री डी आउटलाइनर थे, नीचे सारा जैसों की वैरायटी सारा कुछ अवेलेबल था। और यहाँ पे इस तरह के सारे पेंट्स और इस तरह के जो फ्लेक्स होते हैं जो आप उसमें रेजिन art में यूज़ करते हैं उस तरह का भी था। तो जिस तरह की shop थी उसको देखते हुए अगर price की भी बात करूँ तो price भी अच्छा था। यहाँ पे सारा कुछ price बहुत, मतलब बहुत अच्छे price में था सारा कुछ अवेलेबल। और यहाँ पे ब्रश की देखिए कितनी अच्छी वैरायटी है। यहाँ पे सारा कुछ क्विलिंग टूल वगैरह जो भी आप अपने craft में यूज़ करते हैं, इस तरह की बीड्स जो कि पीछे इनके एडहेसिव दिया रहता है, बस इनको निकालो और लगा लो। उस तरह के यहाँ पे एक्रिलिक पेंट के सारे कलर के, मतलब सारा कलर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जो भी आप शेड ढूंढ रहे हो वो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ पैलेट नाइफ़, हर तरह की palette knife, clay, air dry clay, सारा कुछ अवेलेबल था। बहुत अच्छा लग रहा था मुझे यहाँ पे, मतलब देख के। और यहाँ पे ये देखिए decoupage के भी कुछ पेपर्स रखे हुए थे, एक्रिलिक पेंट के तो मतलब हर ही कलर आपको मिल जाएंगे। और इधर इस तरह, इस तरफ अगर आ जाए तो यहाँ पे सारा वार्निश वगैरह, पेंट वगैरह, जो भी हर तरह के जो पेंट्स होते हैं, इतने तरह के पेंट दिख रहे थे जिसके बारे में मुझे भी नहीं पता। मुझे यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें लेना था, लेकिन वो सारे मोल्ड्स वगैरह कुछ मुझे लेना था जो कि क्ले के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन वैसे मुझे नहीं मिले। लेकिन यहाँ पे जो शॉपकीपर थी वो बहुत अच्छी थी आंटी, उन्होंने कहा कि आपको जो भी ऑर्डर करना है आप कर सकते हैं, मैं मंगवा दूँगी। तो मैंने कर दिया है, तो वो आ जाएंगे तो आपको मैं ज़रूर दिखाऊंगी। और अभी आगे भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि मैंने यहाँ से क्या shopping किया है। तो मैं जब घर पहुँचूँगी तो इसी video में मैं आप लोगों को दिखाऊँगी, इसलिए video के लास्ट तक बने रहिएगा। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को price भी बताऊँगी। तो चलिए ऊपर भी था तो आंटी ने कहा कि ऊपर भी जाके बेटा video बना लो अगर आपको बनाना है तो। तो मैं चली गई। तो ऊपर बेसिकली यहाँ पे सारे जितने भी कैनवस होते हैं आपको सभी साइज़ के कैनवस मिल जाएंगे। ऊपर ज़्यादा कुछ और नहीं था, सिर्फ कैनवस था और कुछ स्प्रे पेंट वगैरह थे। तो चलिए अब घर चलते हैं और घर चल के आप लोगों को दिखाते हैं मैंने।
तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है decoupage पेपर। तो इस तरह का ये पूरा सेट था, मतलब इसमें आगे में आपको जितने तरह के डिज़ाइन दिख रहे हैं, छः तरह के इसमें डिज़ाइन थे टोटल, और सारे के मतलब दो दो शीट थे, एक डिज़ाइन के दो शीट थे। इसमें टोटल अठारह पीस पेपर था और ये वन ट्वेंटी का पूरा सेट था। तो मुझे अच्छा लगा तो मैंने decoupage के लिए ले लिया है। Decoupage बेसिकली होता क्या है कि आप किसी भी चीज़ पे इस तरह के पेपर को कट करके और उसको ग्लू की हेल्प से, जो मॉड पॉज ग्लू आते हैं उससे आपको मतलब चिपकाना होता है। तो बहुत प्यारा से जो प्रिंट होता है, लगता है बिल्कुल उस चीज़ के ऊपर प्रिंट किया गया है। तो सारे डिज़ाइन के दो दो थे। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ जैसे इस तरह का। लेकिन मुझे ये चीज़ ना थोड़ा सा छोटा चाहिए था क्योंकि मैं हमेशा बॉक्स वगैरह कुछ कुछ बनाती हूँ तो बहुत बड़े साइज़ में था। तो लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि साइड साइड से मैं निकाल के कहीं कहीं पे लगा सकती हूँ कुछ कुछ, क्योंकि ऐसे भी decoupage में अगर पूरा आप उठा के एज it is चिपका दीजिए तो बिल्कुल लगता है कि किसी चीज़ को चिपकाया हुआ है, तो उस तरह का लुक नहीं चाहिए था, तो इसलिए मैंने ले लिया। तो इस तरह के बहुत सारे प्रिंट्स थे इसमें, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था ये वाला। तो decoupage के लिए मैंने ये लिया है। तो आगे मैं देखती हूँ कि इसका क्या करती हूँ और आप लोगों के साथ तो मैं सारा वीडियो शेयर करती ही रहती हूँ। और फिर इस तरह के decoupage के लिए नैपकिन्स आते हैं, ये नैपकिन decoupage के लिए ही होते हैं। तो इस तरह के मैंने लिए, इसमें एक ही तरह का देखिए प्रिंट चार पीस है। तो इस तरह का ना इसके पीछे वाला जो पेपर होता है इस तरह से आप उसको रिमूव कर दीजिए। चलिए मैं दिखाती हूँ आप लोगों को। तो इस तरह से हटाइए, उसके बाद आपको जहाँ पे भी लगाना है, मतलब इसमें ग्लू नहीं होता है, लेकिन हाँ एक पतली सी थिन लेयर आपको मिल जाएगी प्रिंटेड पेपर की, तो आप कहीं पे भी लगाइएगा तो लगेगा उसी में प्रिंट किया हुआ है। फिर मैंने ये बड़ा वाला 500 हंड्रेड एम एल वाला ब्लैक पेंट लिया, यही मैं ढूँढने गई थी, मुझे यही चाहिए था। तो ये थ्री हंड्रेड टेन रुपीज़ का मिला मुझे। तो ये बिल्कुल बड़ा वाला, क्योंकि मैं हर चीज़ में पहले ब्लैक अप्लाई करती हूँ, तो मैंने एक बड़ा ले लिया ताकि मुझे ईजी हो। उसके बाद मैंने थोड़े बहुत पेंट लिए वहाँ पे, तो ये मैंने एक छोटा हंड्रेड एम एल का वाइट पेंट भी ले लिया, एक्रिलिक पेंट। ये हंड्रेड का था या नाइन्टी का था, ऐसे ही कुछ का था ये। तो ये भी हंड्रेड एम एल का था, तो मैंने ये ले लिया एक। उसके बाद मैंने इस तरह का हंड्रेड एम एल का एक पर्ल कलर लिया, ब्राउन कलर का, एक्रिलिक ही कलर है ये। तो मुझे बहुत अच्छा इसका कलर लग रहा था, मैंने ले लिया। शेड बहुत प्यारा था इसका। तो ये वन फिफ्टीन का था। वहाँ पे इस तरह के भी बहुत सारे मतलब बॉटल अवेलेबल थे अलग अलग शेड में। फिर मैं एक्रिलिक पेंट के छोटे पेंट तो हमेशा उठाती हूँ, जहाँ भी मुझे लगता है कि ये कलर का मेरे पास नहीं है तो मैं उठा लेती हूँ। तो एक मैंने ये वाला ले लिया, ये ट्वेंटी फाइव का मिला। और उसके बाद मैंने लिया यहाँ पे पर्ल कलर था, मेरे पास सिल्वर पर्ल कलर नहीं था तो मैंने ये वाला भी ले लिया। हमेशा मैं मेटालिक पाउडर ही यूज़ करती हूँ, लेकिन इस बार मैंने सोचा जल्दी में थोड़ा मेटालिक पाउडर यूज़ करने में परेशानी होती है, तो मैंने एक ले लिया छोटा सा। फिर मैंने इस तरह का एक सेलो टेप ले लिया, पेपर टेप, मास्किंग टेप जिसको आप बोलो, ये थर्टी का था। और उसके बाद मैंने इस तरह का एक सेट लिया। मैं हमेशा सोचती थी इस तरह का एक ब्रश का मैं सेट ले लूँगी, ये फिफ्टी फाइव का मुझे तीन मिला, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा, उस हिसाब से बहुत अच्छा है। तो मैं इसको हमेशा ब्लैक पेंट वगैरह करती हूँ ना, तो उसके लिए मैंने ले लिया। और ये तो मैंने आप लोगों को दिखाई दिया। तो टोटल मैंने फ़र्स्ट बार मैं गई थी तो मैंने इतनी shopping की है। तो इस तरह से मुझे पसंद आया सारा कलेक्शन।
और अगर आप लोगों को भी पसंद आया होगा तो वीडियो ज़रूर लाइक।
और अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं आप लोगों के लिए आगे भी ऐसी यूज़फुल वीडियो लाती रहूँ। Thanks for watching.